Physicsified once again भैया, हमारे सभी पीजीटी बहुत अच्छे से तैयारी कर रहे होंगे। कंपटीशन को एक ही बार में क्रैक करना है, पूरे जोश के साथ जुट जाना है, कोई कसर नहीं छोड़नी है। बहुत आसान है, कोई मुश्किल काम नहीं है, बस प्रैक्टिस करते रहना है। जो फॉर्मूले हैं, जो डेरिवेशंस हैं, जो थ्योरी कॉन्सेप्ट्स हैं, जो मेन पॉइंट्स हैं, बस उन्हें देखते रहना है, पढ़ते रहना है, चैनल को फॉलो करते रहना है और कंपटीशन क्रैक करना बहुत ही आसान है। तो हम लोग डिस्कस कर चुके हैं हमने प्रीवियस सेशंस में डायमेंशंस ऑफ वेक्टर कैलकुलस। आज आगे की बात करेंगे सेंटर ऑफ मास, रोटेशन और Gravitation के जो टॉपिक्स हमारे पीजीटी के सिलेबस में हैं। ऑफ कोर्स वो टीजीटी को भी कवर कर रहे हैं, टीजीटी का जो फिजिक्स पोर्शन है टीजीटी साइंस का, उसको भी कवर कर रहे हैं, तो उसकी बात करते हैं। सबसे पहले शुरुआत करेंगे हम लोग सेंटर ऑफ मास से। तो भैया सेंटर ऑफ मास क्या होता है? तो सेंटर ऑफ मास नाम से पता चल रहा है, किसी भी बॉडी के अंदर वो पॉइंट जहां पर उसके पूरे मास को सेंट्रलाइज्ड माना जा सकता है, कंसंट्रेटेड माना जा सकता है, उसे कहते हैं सेंटर ऑफ मास। क्या कहते हैं उसको? सेंटर ऑफ मास कहते हैं भैया। तो सेंटर ऑफ मास जो है, मान लो कोई यहाँ पर कोई यहाँ पर आर्बिट्रेरी एक बॉडी है, उसके अंदर बहुत सारे पार्टिकल्स हैं, एक का मास m1 है, उसका पोजीशन वेक्टर r1 है, दूसरे का मास m2 है, पोजीशन वेक्टर r2 है, और एक का मास mn है और पोजीशन वेक्टर rn है। तो जो इसका सेंटर ऑफ मास होगा उसका पोजीशन वेक्टर क्या होगा? सेंटर ऑफ मास का पोजीशन वेक्टर होगा m1 r1 plus m2 r2 and so on mn rn upon m1 plus m2 plus mn। तो ये जो है सेंटर ऑफ मास का पोजीशन वेक्टर हो जाएगा। ये किसी भी डिस्क्रीट सिस्टम पर एप्लीकेबल होता है। डिस्क्रीट सिस्टम मतलब जिसमें पॉइंट्स अलग-अलग हैं, जिसमें पार्टिकल्स अलग हैं, जिसमें तुम गिन सकते हो एक पार्टिकल, दो पार्टिकल, तीन पार्टिकल, चार पार्टिकल। तो ऐसे सिस्टम का अगर हमें सेंटर ऑफ मास निकालना है, जैसे मान लो ये एक्स वाई जेड एक्सिस, यहां पर एक ट्रायंगुलर सिस्टम दे रखा है, यहां वन के जी का मास रखा है, यहां टू के जी का मास रखा है, यहां थ्री के जी का मास रखा है, ये वन मीटर का इक्विलैटरल ट्रायंगल है। और तुमसे कहा जाए कि भैया इसके सेंटर ऑफ मास के कोऑर्डिनेट्स निकालो, तो पहले तुम इसके कोऑर्डिनेट्स बना दोगे, इसके जीरो जीरो हो जाएंगे, इसके कोऑर्डिनेट्स हो जाएंगे वन कॉमा जीरो, इसके कोऑर्डिनेट्स हो जाएंगे ये आधा वन बाई टू, और ये साइन सिक्सटी से निकालोगे तो रूट थ्री बाई टू।
तो एक्स वन वाई वन आ जाएगा, एक्स टू वाई टू आ जाएगा, एक्स थ्री वाई थ्री आ जाएगा। तो इसके सेंटर ऑफ मास के कोऑर्डिनेट्स हम इसको स्प्लिट कर लेंगे, मतलब आर सी एम की जगह लिख लेंगे x C M. X C M बराबर हो जाएगा M one X one plus M two X two plus M N X N upon M one plus M two plus M N. इसी तरीके से वाई सी एम हो जाएगा M one Y one plus M two Y two plus dash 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 M N Y N upon M one plus M two plus M N. और इसी तरीके से अगर थ्री डायमेंशनल होगा तो जेड कोऑर्डिनेट भी निकाल लेंगे। तो इस तरीके से हम किसी भी सिस्टम का, इस तरीके के क्वेश्चंस बहुत आते हैं, हम सेंटर ऑफ मास निकाल सकते हैं। उसके बाद हम लोग बात करते हैं centre of mass discrete system का हो गया, कंटिन्यूअस सिस्टम का कैसे निकालते हैं। मतलब कोई सॉलिड ऑब्जेक्ट है, कोई सॉलिड ब्लॉक है, कोई सॉलिड ब्लॉक है, बिल्कुल सॉलिड, और इसका सेंटर ऑफ मास निकालना है तो कैसे निकालेंगे? तो भैया इसके अंदर एक छोटा सा मास ले लिया डीएम, इसका पोजीशन वेक्टर है आर, तो आरसीएम बराबर हो जाता है integration R D M upon integration of D M. तो किसी कंटिन्यूअस सिस्टम का अगर हमें सेंटर ऑफ मास निकालना है तो वो हम इंटीग्रेशन टेक्निक से निकालेंगे, इस तरीके से निकालेंगे तो उसका सेंटर ऑफ मास आ जाएगा। ठीक है भैया, अब इसके आगे देखो, अब पोजीशन वेक्टर का जो हमारा एक्सप्रेशन है अगर उसे डिफरेंशिएट कर लें, मतलब D R C M upon D T कर लें, तो D R C M upon D T क्या हो जाएगा, वी सी एम हो जाएगा। इसी तरीके से M one D R one upon D T क्या हो जाएगा, वी वन हो जाएगा, प्लस एम टू वी टू हो जाएगा, एंड सो ऑन आगे हो जाएगा, upon M one plus M two plus M N हो जाएगा। तो अगर सेंटर ऑफ मास की वेलोसिटी निकालनी है, अगर सेंटर ऑफ मास की वेलोसिटी निकालनी है तो हम इस एक्सप्रेशन का इस्तेमाल करेंगे। अब हमें मान लो एक्सेलरेशन निकालना है तो इसको भी डिफरेंशिएट कर दो, तो वीसीएम को डिफरेंशिएट कर दोगे तो क्या मिल जाएगा, एसीएम मिल जाएगा। एसीएम इसको डिफरेंशिएट कर दोगे तो ए वन मिल जाएगा, तो ये हो जाएगा M one A one plus M two A two upon M one plus M two. तो ये हमारा पोजीशन वेक्टर निकालना है सेंटर ऑफ मास का, तो वो वाला फॉर्मूला यूज करेंगे। वेलोसिटी निकालनी है तो ये वाला फॉर्मूला यूज करेंगे, एक्सेलरेशन निकालना है तो ये वाला फॉर्मूला यूज करेंगे, क्योंकि सेंटर ऑफ मास जो होता है बेसिकली बाहुबली पॉइंट होता है, ये रिप्रेजेंटेटिव पॉइंट होता है। मतलब सारे पार्टिकल्स पर अलग, एम वन पर अलग, अलग फोर्स लग रहा है एफ वन, एम टू पर अलग लग रहा है एफ टू, एम थ्री पर अलग लग रहा है एफ थ्री। तो F one plus F two plus F three सारा का सारा कहां लगेगा, वो सेंटर ऑफ मास पे लगेगा। तो जो नेट फोर्स है, जो कंबाइंड फोर्स है, जो कलेक्टिव फोर्स है, वो कहां लगता है, वो सेंटर ऑफ मास पर लगता है। अब हम बात करें अगर motion of centre of mass की, तो किसी भी बॉडी के अलग-अलग पॉइंट्स पर जो फोर्सेस लगते हैं उनका जो कंबाइंड इफेक्ट होता है वो कहां होता है, सेंटर ऑफ मास पर होता है। जैसे एक एग्जांपल अगर ले लें हम, एक एग्जांपल ले लें कि मान लो हम इस बुक पर चार पॉइंट्स पर अलग-अलग फोर्स लगा रहे हैं, 10-10 न्यूटन फोर्स लगा रहे हैं, 40 न्यूटन फोर्स लगा रहे हैं अलग-अलग चारों कॉर्नर्स पे, या 40 न्यूटन एक पॉइंट पर लगा के इसको बैलेंस कर ले रहे हैं। तो ये जो पॉइंट है जहां पर हमने 40 न्यूटन का फोर्स लगा के बैलेंस कर लिया, ये पॉइंट जो है क्या कहलाएगा, सेंटर ऑफ मास कहलाएगा। तो ये सेंटर ऑफ मास का कॉन्सेप्ट है। इसी के, अ, करस्पॉन्डिंग एक और पॉइंट होता है जिसे कहते हैं सेंटर ऑफ ग्रेविटी। तो centre of mass is basically centre of mass and centre of gravity is centre of weight. Centre of gravity जो है वो सेंटर ऑफ वेट है। तो इस तरीके से हमारा सेंटर ऑफ मास और सेंटर ऑफ वेट या सेंटर ऑफ ग्रेविटी लगभग एक ही चीजें हैं, as long as gravity is constant. जब तक जी की वैल्यू सेम है तब तक जो है सेंटर ऑफ मास और सेंटर ऑफ ग्रेविटी जो है वो ऑलमोस्ट सेम चीजें हैं कि जहां पर मास सेंट्रलाइज्ड है उसे कहते हैं सेंटर ऑफ मास और जहां पर वेट सेंट्रलाइज्ड है उसे क्या कहते हैं, सेंटर ऑफ ग्रेविटी कहते हैं। अब अगर हम मोशन की बात करें तो मोशन जो है सेंटर ऑफ मास का वो इस इक्वेशन से समझा जा सकता है, एफ एक्सटर्नल बराबर D P C M upon D T. मतलब अगर एक्सटर्नल फोर्स जीरो है, किसी भी बॉडी पर लगने वाला एक्सटर्नल फोर्स जीरो है, तो P C M is equal to constant, क्योंकि अगर एक्सटर्नल फोर्स जीरो होगा तो D P C M upon D T zero हो जाएगा, और D P C M upon D T zero हो जाएगा मतलब पी सी एम क्या हो जाएगा, कांस्टेंट हो जाएगा। मतलब एक्सटर्नल फोर्स की एब्सेंस में सेंटर ऑफ मास का मोमेंटम कांस्टेंट होता है, और मोमेंटम अगर कांस्टेंट होगा तो वेलोसिटी भी क्या हो जाएगी, कांस्टेंट हो जाएगी। तो वेलोसिटी जो होगी वो भी क्या हो जाएगी, कांस्टेंट हो जाएगी। देखो अब अगर कुछ सिस्टम्स के सेंटर ऑफ मास की बात करें, जैसे हम रॉड के सेंटर ऑफ मास की बात करें, एक thin rod of uniform thickness जिसका लेंथ एल है, तो उसका सेंटर ऑफ मास हमेशा बीचों बीच में होता है, एट द मिड पॉइंट। अगर हम ट्रायंगुलर लैमिना के सेंटर ऑफ मास की बात करें तो किसी ट्रायंगुलर लैमिना का जो सेंटर ऑफ मास होता है वो उसके सेंट्रॉइड पर होता है। अगर हम बात करें हेमिस्फीयर के सेंटर ऑफ मास की, तो हेमिस्फीयर का जो सेंटर ऑफ मास होता है वो उसके सेंटर से three R by eight distance पर होता है।
अगर हम बात करें राइट सर्कुलर सॉलिड कोन के सेंटर ऑफ मास की, तो राइट सर्कुलर सॉलिड कोन का जो सेंटर ऑफ मास होता है वो उसके बेस से एच बाई फोर डिस्टेंस पर होता है। तो कंपटीशन के लिए अगर ये वैल्यूज याद हो जाए तो कोई बुराई नहीं है। तो ये हमारे सेंटर ऑफ मास का कॉन्सेप्ट है और इससे रिलेटेड हम कुछ क्वेश्चंस करेंगे। मैंने बात ऑलरेडी बता दी है तुम्हें कि जब हम पूरा Mechanics का पोर्शन कवर कर लेंगे तो फिर हमारी एक सीरीज होगी जिसमें हम केवल क्वेश्चंस ही डिस्कस करेंगे, which will be based on previous year questions and other examination, similar examinations. तो ये हमारा सेंटर ऑफ मास का थ्योरेटिकल पार्ट है। अब सेंटर ऑफ मास के बाद हम बात करते हैं Rotational Motion की। तो भैया Rotational Motion और ट्रांसलेशनल मोशन में क्या अंतर होता है? तो भैया देखो, अगर कोई बॉडी, मान लो ये एक बॉडी है और हम इसको ट्रांसलेट करा रहे हैं, हम इसको मूव करा रहे हैं स्ट्रेट लाइन में, इसके सारे पार्टिकल्स से स्ट्रेट लाइन में मूव कर रहे हैं। सारे पार्टिकल्स कैसे मूव कर रहे हैं? स्ट्रेट लाइन में मूव कर रहे हैं। सारे पार्टिकल्स की वेलोसिटी सेम है, सारे पार्टिकल्स का सेम टाइम में डिस्प्लेसमेंट सेम है। तो such type of motion is known as translational motion. ऐसे मोशन को हम क्या कहते हैं? ट्रांसलेशनल मोशन कहते हैं। जबकि अगर हम इसको यहां पर फिक्स कर दें ऐसे, और इसके ऊपर हम यहां पर फोर्स लगाएं, और फोर्स लगाएं तो ये ऐसे घूम जाए इस तरीके से, इसे हमने यहां पर हिंज कर दिया है। कुछ देर बाद ये बॉडी यहां पहुंच गई, यहां पहुंच गई, ये वाला पॉइंट यहां पहुंच गया, ये वाला पॉइंट यहां पहुंच गया, ये वाला यहां पहुंच गया, ये वाला यहां पहुंच गया। तो क्या देखा हमने भैया, सबका एंगुलर डिस्प्लेसमेंट सेम है, सबकी एंगुलर वेलोसिटी सेम है, सबका एंगुलर एक्सेलरेशन सेम है, लेकिन सबका लीनियर डिस्प्लेसमेंट अलग-अलग है, सबकी लीनियर वेलोसिटी अलग-अलग है, सबका लीनियर एक्सेलरेशन अलग-अलग है। और इनमें रिलेशन क्या होता है? S is equal to R theta, V is equal to R omega, A is equal to R alpha. तो जो पॉइंट जितना ज्यादा दूर होता जाएगा एक्सिस से, आर जिसके लिए जितना ज्यादा होता जाएगा उसका एस, वी और ए उतना ज्यादा बढ़ता जाएगा। तो कहने का मतलब यह है कि Rotational Motion में थीटा, ओमेगा और अल्फा तो सेम रहते हैं, लेकिन एस, वी और ए जो है वो अलग-अलग होते जाते हैं। जैसे जैसे आर चेंज होता जाता है वैसे वैसे एस, वी और ए जो होते हैं वो भी क्या होते जाते हैं, चेंज होते जाते हैं।
अब भैया यहां पर ये जो हिंज हमने किया है, ये लाइन, ये लाइन, ये जो, ये जो इस पॉइंट से जो लाइन पास होगी जिसके ऊपर सिचुएटेड सभी पार्टिकल्स रेस्ट में होंगे, इस लाइन को हम कहते हैं एक्सिस ऑफ रोटेशन। तो ट्रांसलेशनल मोशन और Rotational Motion में ये छोटा सा डिफरेंस है। अब समझते हैं टॉर्क के बारे में। देखो भैया, उसके बारे में बात करते हैं जो रोटेशन के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है, और रोटेशन के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है टॉर्क। टॉर्क जो है वो डिराइव्ड है लैटिन वर्ड टॉर्क्वेरे से, जिसका मतलब होता है ट्विस्ट। तो टॉर्क जो है it is defined as the cross product of R and F. मतलब ये एक बॉडी है और यहां पर इसको कहीं पर हिंज कर दिया है हमने, यहां पर फोर्स लगा रहे हैं और फोर्स की लाइन ऑफ एक्शन और जो एक्सिस है उन दोनों के बीच में परपेंडिकुलर डिस्टेंस है आर। तो tau is defined as the cross product of R and F, मतलब टाउ इज इक्वल टू हो जाएगा R F sine theta. Tau बराबर कितना हो जाएगा, आर एफ साइन थीटा हो जाएगा। मतलब अगर कोई ये बॉडी है, यहां पर कोई ये बॉडी है और उस पर हमने यहां पर फोर्स लगा दिया है एफ, एफ फोर्स लगा दिया है। एफ ऐसे नहीं लगाते हैं, चलो एफ हम लगाते हैं ऐसे, इस तरीके से थोड़ा तिरछा एफ लगाते हैं, और यहां पर हिंज है बॉडी और ये जो डिस्टेंस है ये है आर। मतलब इन दोनों के बीच जो एंगल बन रहा है वो बन रहा है थीटा। तो एफ के दो कंपोनेंट हो जाएंगे, एफ कॉस थीटा और ये हो जाएगा एफ साइन थीटा। तो आप जरा देख के बताओ कौन घुमा सकता है, क्या एफ कॉस थीटा घुमा सकता है? बोलो, अगर इस बॉडी को एफ कॉस थीटा इधर खींचेंगे, इस तरफ फोर्स लगाएंगे, तो क्या ये बॉडी घूमेगी? अगर ये यहां पर फिक्स है, नहीं घूमेगी। लेकिन हाँ, एफ साइन थीटा इसे घुमाएगा, जो परपेंडिकुलर कंपोनेंट है वही इफेक्टिव कंपोनेंट है, ये इसका इंडिकेशन है एफ साइन थीटा का। तो टाउ इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, आर एफ साइन थीटा। तो थीटा अगर 90 होगा तो टॉर्क मैक्सिमम होगा, tau max is equal to R into F. और थीटा अगर जीरो होगा या थीटा 180 होगा तो जो टॉर्क है वो क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। और यहां से एक और बात भी समझ सकते हैं कि भैया F बराबर क्या हो गया, टाउ मैक्स अपॉन आर। मतलब F जो है वो R के इनवर्सली प्रोपोर्शनल है, R जितना ज्यादा होगा F उतना ही कम होगा। इसीलिए दरवाजे का जो हैंडल है वो दरवाजे की एक्सिस से ज्यादा दूरी पर लगाया जाता है। ज्यादा दूरी पर इसलिए लगाया जाता है क्योंकि R जितना ज्यादा होगा F उतना ही कम होगा, उतना कम फोर्स लगा के, उतनी कम ताकत लगा के तुम दरवाजे को खोल लोगे, वरना तुम्हें ज्यादा ताकत लगानी पड़ेगी। अगर हैंडल को हम बिल्कुल हिंजेस के पास लगा दें तो तुम्हें बहुत ताकत लगानी पड़ेगी, तो दरवाजे पर जो आया है वो शायद लौट के चला जाएगा और तुम्हारा दरवाजा नहीं खुल पाएगा। इसीलिए तुमने देखा होगा कि जो ट्रक वगैरह के नट बोल्ट्स खोलने के जो जो जैक्स होते हैं वो बहुत बड़े बड़े होते हैं और जो हेल्पर होता है, जो उनको खोलने वाला, वो उन पर खड़ा ही हो जाता है और फिर उनको खोलता है। खोलना होता है तो भी और टाइट करना होता है तो भी। तो आर ज़्यादा होगा तो एफ क्या होगा, कम हो जाएगा। कम एफ से हम ज़्यादा टॉर्क लगा पाएंगे। So that is the importance of R. तो ये हमारा हो गया टॉर्क। अब आगे देखते हैं भैया, तो बराबर भैया हमारा आर एफ आ गया। तो इससे एक और रिलेशन निकाल सकते हैं। अगर कोई मल्टी पार्टिकल सिस्टम है जिसमें बहुत सारे पार्टिकल्स हैं तो टाउ बराबर R one F one plus R two F two plus R N F N, और एफ वन की जगह हम लिख लेंगे M one A one, F two की जगह लिख लेंगे एम टू ए टू और एफ एन की जगह लिख लेंगे एम एन ए एन। फिर ए वन की जगह आ जाएगा R one alpha, A two की जगह आ जाएगा are to alpha और ए एन की जगह आ जाएगा आर एन अल्फा। तो भैया अल्फा कॉमन ले लो तो ये क्या आ जाएगा M one R one square plus M two R two square and so on M N R N square, और ये हो गया भैया सिग्मा एम आर स्क्वायर। इसको कहते हैं मोमेंट ऑफ इनर्शिया। तो tau is equal to I alpha, ये Newton's law of rotational motion भी कहलाता है। मतलब जैसे वहां एफ बराबर एम ए होता है, जैसे वहां F बराबर ma होता है, ऐसे ही यहां टाउ बराबर I alpha होता है। जैसे ट्रांसलेशनल मोशन में F बराबर ma होता है, ऐसे ही Rotational Motion में टाउ बराबर क्या होता है, I alpha. मतलब in the absence of external torque alpha will be zero. I तो जीरो हो नहीं सकता, मोमेंट ऑफ इनर्शिया तो जीरो हो नहीं सकता। तो अगर टॉर्क नहीं लगाएंगे तो जो बॉडी रेस्ट में है वो रेस्ट में रहेगी और जो बॉडी मोशन में है वो मोशन में रहेगी, अनलेस उस पर क्या ना लगाया जाए, एक्सटर्नल टॉर्क ना लगाया जाए। तो ये हमारा फर्स्ट लॉ आ जाता है। और जैसे वहां इनर्शिया का कॉन्सेप्ट है, ऐसे ही यहां मोमेंट ऑफ इनर्शिया का कॉन्सेप्ट है। जो रोल वहां पर इनर्शिया प्ले करता है वही रोल यहां मोमेंट ऑफ इनर्शिया प्ले करता है। और मोमेंट ऑफ इनर्शिया जो है that is given by sigma M R square. Tensor quantity है ये, यूनिट इसकी किलोग्राम मीटर स्क्वायर होती है। तो जो रोल वहां इनर्शिया का है वही मोमेंट ऑफ इनर्शिया का है। वहां इनर्शिया मास पे डिपेंड करता है, यहां मोमेंट ऑफ इनर्शिया जो है वो मास पे भी डिपेंड करता है और डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ मास पे भी डिपेंड करता है about the axis of rotation. Mass जो है, द्रव्यमान जो है वो किस तरीके से वितरित है अक्ष के चारों ओर, जो घूर्णन अक्ष है, जो रोटेशन एक्सिस है, तो इस पर भी मोमेंट ऑफ इनर्शिया डिपेंड करता है। तो मोमेंट ऑफ इनर्शिया का जो रोल है वो वही रोल है जो वहां पर इनर्शिया का रोल है। आगे देखते हैं भैया, एक आता है इसमें मोमेंट ऑफ इनर्शिया से ही रिलेटेड रेडियस ऑफ गायरेशन।
तो रेडियस ऑफ गायरेशन क्या होता है भाई? रेडियस ऑफ गायरेशन जो है एक्सिस से वो डिस्टेंस होती है जिसके स्क्वायर को अगर बॉडी के टोटल मास से मल्टीप्लाई कर दिया जाए तो भी हमें बॉडी का मोमेंट ऑफ इनर्शिया मिल जाता है। और ये जो रिलेशन है ये कभी-कभी एग्जाम में आ जाती है to find out the radius of gyration. तो जो रेडियस ऑफ गायरेशन है वो वो डिस्टेंस है जिसके स्क्वायर को अगर बॉडी के टोटल मास से मल्टीप्लाई कर दिया जाए तो भी हमें क्या मिल जाएगा, तो भी हमें मोमेंट ऑफ इनर्शिया मिल जाएगा। तो ये हमारा रेडियस ऑफ गायरेशन हो जाता है भैया। अब अगर हम बात करें theorems on moment of inertia की, बहुत इंपॉर्टेंट है। दो थ्योरम्स हैं मोमेंट ऑफ इनर्शिया की और उन पे बेस्ड क्वेश्चन जरूर मिलता है हमें एग्जाम में पीजीटी के या टीजीटी के। तो theorems on moment of inertia, तो दो थ्योरम है भैया। एक थ्योरम है थ्योरम ऑफ पैरेलल एक्सिस। एक थ्योरम जो है मोमेंट ऑफ इनर्शिया पे वो है theorem of parallel axis. Theorem of parallel axis क्या कहती है? थ्योरम ऑफ पैरेलल एक्सिस कहती है कि मान लो ये बॉडी है और इस बॉडी का मोमेंट ऑफ इनर्शिया हमें किसी भी एक्सिस के अबाउट निकालना है, किसी भी एक्सिस के अबाउट निकालना है। तो हम क्या करेंगे, इस एक्सिस के पैरेलल एक्सिस खींच लेंगे that passes through centre of mass. इस एक्सिस के पैरेलल एक एक्सिस खींचेंगे जो सेंटर ऑफ मास से पास हो रही है और फिर इन दोनों के बीच की परपेंडिकुलर डिस्टेंस ले लेंगे, से the perpendicular distance is a. तो भैया थ्योरम ऑफ पैरेलल एक्सिस ये कहती है कि इस बॉडी का मोमेंट ऑफ इनर्शिया, इस बॉडी का moment of inertia axis AB के अबाउट जो होगा that will be equal to the sum of moment of inertia of the body about center of mass. द्रव्यमान केंद्र से दी हुई एक्सिस के पैरेलल जो एक्सिस पास हो रही है उसके अबाउट जो मोमेंट ऑफ इनर्शिया होगा plus product of mass of the body, इस बॉडी का टोटल मास और परपेंडिकुलर डिस्टेंस जो है दोनों के एक्सिस के बीच में उसका स्क्वायर। तो ये जो है किसी भी गिवन एक्सिस के अबाउट मोमेंट ऑफ इनर्शिया होता है। द मोमेंट ऑफ इनर्शिया मतलब किसी भी दी हुई एक्सिस के अबाउट, किसी भी दी हुई अक्ष के अबाउट अगर हमें मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकालना है, जड़त्व आघूर्ण निकालना है, तो क्या करेंगे, उसके समानांतर एक हम अक्ष खींचेंगे जो द्रव्यमान केंद्र से गुजर रही है, उसके अबाउट मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकाल लेंगे और उसमें ऐड कर देंगे क्या, product of mass of the body multiplied by this square of perpendicular distance between the axis. और इसका यूज होता है, इसका यूज कैसे होता है, जैसे मान लो उन्होंने दे दिया भाई रिंग का मोमेंट ऑफ इनर्शिया जो है सेंटर ऑफ मास के अबाउट, परपेंडिकुलर एक्सिस के अबाउट एम आर स्क्वायर है और हमें टेंजेंट के अबाउट निकालना है मोमेंट ऑफ इनर्शिया। तो टेंजेंट के अबाउट मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकालना है, उस एक्सिस के अबाउट निकालना है जो इस एक्सिस के पैरेलल है।
तो हम क्या लगा देंगे, थ्योरम ऑफ पैरेलल एक्सिस लगा देंगे। मतलब अगर ये moment of inertia M R square है, इसका मास एम है, ये तो आर हो गई होगा, तो M R square plus M R square that will be two M R square. तो इस तरीके से थ्योरम ऑफ पैरेलल एक्सिस का एप्लीकेशन होता है क्वेश्चंस को लगाने में, जब हमें किसी पैरेलल एक्सिस के अबाउट, सेंटर ऑफ मास के अबाउट हमें एक्सिस गिवन होगी और उसके पैरेलल एक्सिस के अबाउट हमें क्या निकालना होगा, मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकालना होगा। अब देखते हैं भैया theorem of perpendicular axis. Theorem of perpendicular axis क्या कहती है, देखो थ्योरम ऑफ परपेंडिकुलर एक्सिस क्या कहती है भैया, देखो थ्योरम ऑफ पैरेलल एक्सिस तो कई तरीके से लगाई जा सकती है, लेकिन थ्योरम ऑफ परपेंडिकुलर एक्सिस जो है वो केवल और केवल तीन तरीके से लगाई जा सकती है। तीन तरीके से कैसे? मान लो ये बॉडी है और ये बॉडी एक्स वाई प्लेन में सिचुएटेड है। मान लो ये एक और बॉडी है और ये बॉडी वाई जेड प्लेन में सिचुएटेड है। मान लो ये बॉडी एक है और ये बॉडी जेड एक्स प्लेन में सिचुएटेड है। इस केस में हमें बॉडी का moment of inertia X axis के अबाउट दिया आई एक्स और वाई एक्सिस के अबाउट दिया है आई वाई, और हमें मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकालना है about an axis that is perpendicular to the plane of the body, that is Z axis. तो आई जेड बराबर क्या होगा, आई जेड बराबर हो जाएगा I X plus I Y. ये थ्योरम ऑफ परपेंडिकुलर एक्सिस का स्टेटमेंट है। मतलब किसी भी बॉडी का मोमेंट ऑफ इनर्शिया, किसी भी बॉडी का मोमेंट ऑफ इनर्शिया अगर परपेंडिकुलर एक्सिस के अबाउट, किसके परपेंडिकुलर, बॉडी के प्लेन के परपेंडिकुलर, तो बॉडी के प्लेन के परपेंडिकुलर एक्सिस के अबाउट अगर मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकालना है तो बॉडी के प्लेन में जो दो, दो म्यूचुअली परपेंडिकुलर एक्सिस होंगी उनके अबाउट मोमेंट ऑफ इनर्शिया के सम के बराबर होगा ये moment of inertia, that is theorem of perpendicular axis. ऐसे यहां पर बॉडी वाई जेड प्लेन में है, बॉडी वाई जेड प्लेन में है और हमें मोमेंट ऑफ इनर्शिया दे रखा है वाई और जेड के अबाउट, यहां आई वाई और यहां आई जेड, और हमें मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकालना है एक्स एक्सिस के अबाउट, तो आई एक्स बराबर ये हो जाएगा आई जेड, तो आई एक्स बराबर हो जाएगा I Y plus I Z. ऐसे ही यहां पर देख लो बॉडी एक्स जेड प्लेन में है, जेड एक्सिस के about moment of inertia given है आई जेड, एक्स एक्सिस के about moment of inertia given है आई एक्स, और हमें बॉडी का मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकालना है बॉडी के प्लेन के परपेंडिकुलर जो एक्सिस है दैट इज वाई एक्सिस, तो आई वाई बराबर हो जाएगा आई एक्स प्लस आई जेड। तो थ्योरम ऑफ परपेंडिकुलर एक्सिस में ये तीन पॉसिबिलिटीज हो सकती हैं। अब इसमें क्वेश्चन कैसे आ जाएगा, जैसे उन्होंने यहां पर रिंग के केस में हम लोग बात कर रहे थे, रिंग के केस में रिंग के परपेंडिकुलर और सेंटर ऑफ मास से पास होने वाली एक्सिस का मोमेंट ऑफ इनर्शिया में दे रखा है एम आर स्क्वायर, और हमसे कहा गया कि भैया किसी एक डायमीटर के अबाउट मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकालो, दोनों के अबाउट सेम होगा तो किसी एक डायमीटर के अबाउट निकालो, तो हमने इसको मान लिया आई एक्स, इसको मान लिया आई एक्स, तो I X plus I X बराबर क्या हो गया एम आर स्क्वायर।
तो आई एक्स बराबर क्या हो गया, हाफ एम आर स्क्वायर। तो इस तरीके से थ्योरम ऑफ परपेंडिकुलर एक्सिस पर बेस्ड भी कुछ क्वेश्चंस आ जाते हैं। तो थ्योरम ऑफ पैरेलल एक्सिस और थ्योरम ऑफ परपेंडिकुलर एक्सिस। अब आगे देखते हैं भैया, इसके बाद बात करते हैं भैया एंगुलर मोमेंटम की। तो एंगुलर मोमेंटम जो होता है कोणीय संवेग, जैसे वहां होता है लीनियर मोमेंटम, ऐसे ही यहां होता है एंगुलर मोमेंटम। जैसे वहां linear momentum quality of translational motion के बारे में बात करता है, मास इनटू वेलोसिटी, ऐसे ही मास और वेलोसिटी के साथ एक और पैरामीटर मिला दें अगर रेडियस, तो तीनों को मिला के जो Rotational Motion की क्वालिटी की बात होती है वो होता है एंगुलर मोमेंटम। मतलब एक बॉडी को एक छोटे धागे से बांधा, घुमाया, एम मास है, वी वेलोसिटी है, धागा छोटा है और किसी के ये मारा, और दूसरे केस में हमने थोड़ा धागा बड़ा कर दिया, मास उतना ही है, वेलोसिटी इतनी है, फिर ये किसी के मारा घुमा के, तो किस केस में ज़्यादा चोट लगेगी? तो भैया जाहिर सी बात है इस केस में ज़्यादा चोट लगेगी, क्योंकि m और v तो सेम है लेकिन r बढ़ गया, r बढ़ गया तो क्या बढ़ गया, एंगुलर मोमेंटम बढ़ गया। तो angular momentum is defined as the moment of linear momentum. इसको लिखते हैं L is equal to R cross P, या ये हो जाता है आर पी साइन थीटा, और P की जगह एम वी रख लो, थीटा 90 रख लो, तो ये हो जाएगा L is equal to M V R, क्योंकि मैक्सिमम एंगुलर मोमेंटम के लिए थीटा क्या हो जाएगा, 90 हो जाएगा। और फिर वही बात आ जाती है कि जब हम बात करते हैं Rotational Motion की, ये आर है और ये भैया P है, तो P cos theta और P sin theta, तो जो इफेक्टिव कंपोनेंट है वो होता है P sin theta, P cos theta is not effective, क्योंकि वो जो है आर जो है वो P cos theta के क्या है, पैरेलल है। तो भैया यहां पर P sin theta जो है वो मैक्सिमम एंगुलर मोमेंटम के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। अब इसको अगर हम सिंप्लीफाई करें, मतलब R into M into V, और V की जगह क्या लिख लें, R ओमेगा लिख लें, R ओमेगा, तो ये हो जाएगा M आर स्क्वायर ओमेगा। और M आर स्क्वायर क्या हो जाता है, एम आर स्क्वायर हो जाता है मोमेंट ऑफ इनर्शिया, तो L बराबर क्या हो जाता है, आई ओमेगा। तो ये हमारा एंगुलर मोमेंटम हो जाता है। अब हम बात करेंगे law of conservation of angular momentum. तो law of conservation of angular momentum देखो क्या होता है भाई। तो law of conservation of angular momentum क्या कहता है भाई, देखो law of conservation of angular momentum, law of conservation of linear momentum, भावनाएं एक जैसी हैं दोनों की। Law of conservation of angular momentum, जैसे वहां पर law of conservation of linear momentum था, F is equal to dp by dt, F external बराबर dp by dt, मतलब F external जीरो, तो dp by D T zero मतलब p क्या हो गया, कांस्टेंट। मतलब एक्सटर्नल फोर्सेस की एब्सेंस में किसी भी बॉडी का लीनियर मोमेंटम क्या होता है, कांस्टेंट होता है। तो ऐसे ही यहां पर F is equal to dp upon D T की जगह पर आ जाता है tau is equal to dl upon dt। Tau external is equal to dl upon dt, मतलब अगर एक्सटर्नल टॉर्क जीरो हो जाए, अगर किसी बॉडी पर एक्सटर्नल टॉर्क ना लगे तो dl upon dt क्या हो जाएगा, जीरो, और dl upon dt zero हो जाएगा तो L क्या हो जाएगा, कांस्टेंट। मतलब एक्सटर्नल टॉर्क की एब्सेंस में एंगुलर मोमेंटम भी कांस्टेंट होता है। In the absence of external torque the net angular momentum is constant. मतलब अगर टाउ नहीं रहा, अगर टाउ नहीं रहा तो L क्या हो जाएगा, कांस्टेंट। L constant हो जाएगा मतलब I omega क्या हो जाएगा, कांस्टेंट हो जाएगा। और I omega constant हो जाएगा तो M R square omega constant. अब इस पे बेस्ड बहुत क्वेश्चन आते हैं भैया, बहुत एप्लीकेशंस हैं कि अगर आर बढ़ गया तो ओमेगा कम हो जाएगा, और अगर आर कम हो गया तो ओमेगा बढ़ जाएगा। मतलब जैसे तुमने देखा होगा जो बैले डांसर्स होते हैं वो अपने हाथों को फैला के सिकोड़ के, पैरों को फैला के सिकोड़ लेते हैं, और फैलाने सिकोड़ने से उनकी जो घूमने की स्पीड है, एक पैर पे घूमते हैं वो चेंज हो जाती है। कैसे चेंज हो जाती है? आर बढ़ जाएगा अगर हाथ पैर फैला लेंगे तो, तो ओमेगा कम हो जाएगा, और अगर सिकोड़ लेंगे तो आर कम हो जाएगा और ओमेगा क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा। इसी वजह से जो प्लैनेट्स हैं उनकी जो स्पीड होती है वो भी वेरी करती है। जब प्लैनेट सन से दूर होता है, जब प्लैनेट सन से दूर होता है तो आर ज्यादा होता है, ओमेगा कम होता है। इसे कहते हैं एपहीलियन, और इस डिस्टेंस को कहते हैं एपोजी। इस पोजीशन को कहते हैं एपहीलियन और इस डिस्टेंस को कहते हैं एपोजी। और जब ये पास में होगा तो आर कम होगा, और आर कम होगा तो ओमेगा ज्यादा होगा। इसे पेरीहीलियन कहते हैं और इस डिस्टेंस को कहते हैं पेरिजी। ठीक इसी तरीके से जो स्विमर होता है, जो तैराक होता है, वो ऐसे कलाइयां खाते हुए कूदता है, तो वो भी क्या करता है, घूमता है, घूमते हुए जाता है, अपनी बॉडी को सिकोड़ लेता है, आई कम हो जाता है, ओमेगा बढ़ जाता है। और जब पानी में घुसने वाला होता है तो अपनी बॉडी को फैला लेता है, आर बढ़ जाता है, ओमेगा कम हो जाता है। इसीलिए जो प्रोफेशनल स्विमर्स होते हैं जब वो पानी में एंटर करते हैं तो पानी इधर उधर छलकता नहीं है, बहुत ज्यादा स्प्लैश नहीं होता, they enter very gently and swiftly into the water.
तो इस तरीके से और भी बहुत सारे एप्लीकेशंस हैं कंजर्वेशन ऑफ एंगुलर मोमेंटम के। अब अगला देखो भाई, आगे देखो रोटेशनल काइनेटिक एनर्जी की। तो जैसे यहां पर ट्रांसलेशनल काइनेटिक एनर्जी होती है हाफ एम वी स्क्वायर, ऐसे ही रोटेशनल काइनेटिक एनर्जी होती है हाफ एम की जगह जो रोल वहां मास का है, इनर्शिया का है, वो रोल यहां मोमेंट ऑफ इनर्शिया का है, जो रोल वहां लीनियर वेलोसिटी का है वो रोल यहां पर एंगुलर वेलोसिटी का है। तो ये के बराबर हो जाता है भैया हाफ आई ओमेगा स्क्वायर। ये तो बात हो गई रोटेशनल काइनेटिक एनर्जी की। अब अगर कोई बॉडी रोलिंग मोशन कर रही है तो रोलिंग मोशन में क्या होता है, पहली बात तो पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट जो है वो रेस्ट में रहना चाहिए, सेंटर ऑफ मास का ट्रांसलेशनल मोशन होना चाहिए। तो रोलिंग मोशन में दो एनर्जी होती है, सेंटर ऑफ मास के पास हो जाती है काइनेटिक एनर्जी और बॉडी के पास हो जाती है भैया रोटेशनल एनर्जी। तो रोलिंग मोशन अगर कोई बॉडी करे, बॉडी करेगी तो उसके पास ये एनर्जी होगी, this will be the kinetic energy. तो याद रखो ये रोलिंग मोशन की एनर्जी है काइनेटिक एनर्जी और ये रोटेशनल मोशन की काइनेटिक एनर्जी है। अब अगर कोई body rolling without slipping motion हो रहा है, कोई बॉडी रोल कर रही है बिना स्लिप हुए, तो उसका जो एक्सेलरेशन होता है वो कितना होता है, ये थीटा है, तो इंक्लाइंड प्लेन पर ए बराबर हो जाता है g sine theta upon one plus K square upon R square. बहुत बार इस पे क्वेश्चन बना हुआ है। के जो है यहां पर क्या है, रेडियस ऑफ गायरेशन है। और हमारी जो इक्वेशंस होती हैं रोटेशनल मोशन की वो भी इंपॉर्टेंट है, इन पर भी क्वेश्चन आ जाता है। Omega is equal to omega naught plus alpha t, theta is equal to omega naught t plus half alpha t square, और omega square is equal to omega naught square plus two alpha theta. जैसे वहां पर तीन इक्वेशन है ट्रांसलेशनल मोशन की, ऐसे ही यहां पर तीन इक्वेशन है रोटेशनल मोशन की। जैसे वहां ए कांस्टेंट होता है, ऐसे ही यहां क्या कांस्टेंट होता है, अल्फा कांस्टेंट होता है। तो ये हमारा रोटेशनल मोशन का छोटा सा कंटेंट है। अब हम लोग बात करेंगे ग्रेविटेशन का जो कंटेंट है उसकी बात करेंगे। तो ग्रेविटेशन में देखो भैया, शुरुआत करते हैं ग्रेविटेशन की। तो ग्रेविटेशन में सबसे पहले बात होती है केपलर्स लॉ से। केपलर का पहला लॉ क्या कहता है? पहला लॉ, या इसे कहते हैं लॉ ऑफ ऑर्बिट्स। तो पहला लॉ जो है या लॉ ऑफ ऑर्बिट्स क्या है कि भैया जितने भी प्लैनेट्स हैं, जितने भी ग्रह हैं, वो सूर्य के चारों ओर दीर्घ वृत्ताकार कक्षाओं में घूमते हैं। हिंदी में बता दिया पहले, अब इंग्लिश में सुन लो। जितने भी प्लैनेट हैं वो सन के चारों ओर इलिप्टिकल ऑर्बिट्स में घूमते हैं, और ऐसे घूमते हैं कि सन जो है वो उस ऑर्बिट के फोकस पर होगा, किसी एक फोकस पर होगा। इलिप्स में दो फोकस हैं, तुम्हें पता होना चाहिए, तो किसी एक फोकस पर होगा। ये हमारा पहला लॉ है कि जितने भी प्लैनेट्स हैं वो सन के चारों ओर इलिप्टिकल ऑर्बिट्स में घूमते हैं, और ऐसे घूमते हैं कि सन उनके किसी एक फोकस पर होना चाहिए। दूसरा लॉ क्या कहता है? दूसरा लॉ कहते हैं लॉ ऑफ एरियाज या लॉ ऑफ एरियल वेलोसिटी।
एरियल वेलोसिटी क्या कहता है ये कि भैया कोई भी प्लैनेट जब चल रहा है, चक्कर लगा रहा है ऑर्बिट में, तो उसकी जो एरियल वेलोसिटी है, एरियल वेलोसिटी मतलब area covered per unit time, वो कांस्टेंट होता है और किसके बराबर होता है, एल अपॉन टू एम के बराबर होता है, कांस्टेंट। क्योंकि भैया टॉर्क तो तुम लगा नहीं रहे हो, और जब तुम टॉर्क लगा नहीं रहे हो तो एल कांस्टेंट होगा, एम कांस्टेंट होगा, तो इसका मतलब एरियल वेलोसिटी भी क्या होगी, कांस्टेंट होगी। तो ये दूसरा लॉ है। तीसरा लॉ क्या कहता है? तीसरा लॉ है भैया law of periods. Law of periods क्या है भैया कि ये जो प्लैनेट है ये सन के चारों ओर चक्कर लगा रहा है, तो इसका जो टाइम पीरियड है उसका square that is directly proportional to the cube of semi major axis of the elliptical orbit. ये जो दीर्घवृत्ताकार कक्षा है इसकी जो सेमी मेजर एक्सिस है उसके क्यूब के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है। तो ये हमारे केपलर के तीन लॉज हैं। इसमें यह बहुत पूछा जाता है कि केपलर का सेकंड लॉ किस फिजिकल क्वांटिटी के कंजर्वेशन पर बेस्ड है। तो माइंड इट, केपलर का सेकंड लॉ जो है वो एंगुलर मोमेंटम के कंजर्वेशन प्रिंसिपल पर बेस्ड है। अब आगे देखो भैया, इसके बाद ये न्यूटन्स लॉ ऑफ Gravitation कैसे आया, केपलर के लॉज को एनालिसिस किया, F is equal to G M one M two upon R square दे दिया कि भैया दुनिया में कोई भी दो पार्टिकल्स एक दूसरे को अट्रैक्ट करते हैं तो तुम्हें पता ही होगा। उसके बाद हम लोग बात करते हैं एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी की। इस पे क्वेश्चन जरूर आता है। तो एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी जो है, acceleration due to gravity G बराबर होता है G M upon R square. और किसी भी प्लेनेट का ये अलग-अलग होता है हर प्लेनेट का, क्योंकि प्लेनेट के मास और प्लेनेट के रेडियस पे डिपेंड करता है ये। तो हर प्लेनेट का नेचुरल सी बात है अलग-अलग होगा, मून का अलग होगा, हर बॉडी का अलग-अलग होगा। अब ये अर्थ की बात करें तो अर्थ के केस में ये तीन चार चीजों पे डिपेंड करता है। पहला ये डिपेंड करता है शेप पर। तुम्हें पता है कि भाई अर्थ का जो शेप है वो परफेक्ट स्फीयर नहीं है, थोड़ी सी फ्लैट एंड है वो। तो ये इक्वेटर पर उसका जो रेडियस है, मतलब इक्वेटोरियल रेडियस जो है वो पोलर रेडियस से ज्यादा है। तो इक्वेटोरियल रेडियस यहां पर ज्यादा है, पोलर रेडियस कम है, तो जी की वैल्यू जो होगी वो यहां पर क्या होगी, कम होगी, और यहां पर जी की वैल्यू होगी क्या होगी, ज्यादा होगी। इक्वेटर पे खरीदो, पोल्स पे बेचो, बिजनेस में थोड़ा फायदा हो सकता है भैया। तो शेप पे डिपेंड करता है। उसके बाद हाइट पे डिपेंड करता है, मतलब अगर अर्थ की सरफेस से तुम थोड़ा ऊपर जाओगे तो जी की वैल्यू कम होती जाएगी, और कितनी होती जाएगी वो हो जाएगी G upon one plus H upon R का होल स्क्वायर। यहां आर जो है वो रेडियस है और एच जो है हाइट है, कितनी हाइट पर गए हो। और अगर एच बहुत कम है आर के कंपैरिजन में तो इस फॉर्मूले को सिंप्लीफाइड फॉर्म में तुम ऐसे भी लिख सकते हो G one minus two H upon R. अब अगर तुम अर्थ के अंदर गड्ढा खोद के गए हो अर्थ के अंदर गड्ढा खोद के गए हो तो भैया जो जी की वैल्यू है तो भी कम होगी, लेकिन अब की जो कमी होगी वो कुछ थोड़ा कम होगी एज कंपेयर टू हाइट। तो नीचे जाओगे तो जो जी की वैल्यू हो जाएगी वो कितनी हो जाएगी, one minus D upon R. D क्या है, गहराई है, जितनी गहराई में तुम नीचे गए हो। उसके बाद एक और चीज पे डिपेंड करता है, वो है रोटेशन। मतलब ओमेगा एंगुलर वेलोसिटी अगर है तो एंगुलर वेलोसिटी ओमेगा की वजह से जो रोटेशन हो रहा है, रोटेशन की वजह से जो, अ, कमी आती है वो होता है G minus R E omega square cos square lambda. Lambda उस जगह का लैटिट्यूड है जहां पर तुम जी की वैल्यू देख रहे हो। तो ये जो है रोटेशन की वजह से जी की वैल्यू में कमी आती है। तो इतनी चीजें होती हैं, शेप, हाइट, डेप्थ और rotation. Because of rotation of earth, इतनी चीजों की वजह से जी की वैल्यू जो है अफेक्टेड होती है। अब आगे देखते हैं भैया, इसके बाद बात आती है भैया ग्रेविटेशनल फील्ड की। किसी भी बॉडी के चारों ओर वो स्पेस जिसमें उसके ग्रेविटेशनल अट्रैक्शन को फील किया जा सके उसे कहते हैं ग्रेविटेशनल फील्ड। और ग्रेविटेशनल फील्ड की जो ताकत होती है, ताकत क्या होती है, force per unit mass. Force per unit mass उसे कहते हैं हम ग्रेविटेशनल फील्ड इंटेंसिटी। इसी तरीके से होता है ग्रेविटेशनल पोटेंशियल। बिल्कुल इलेक्ट्रोस्टैटिक से मिलती जुलती चीजें हैं यहां पर, याद रखो। वहां पर फोर्स पर यूनिट चार्ज हो जाती है electric field intensity. Gravitational potential क्या होता है? ग्रेविटेशनल पोटेंशियल हो जाता है work done per unit mass. Unit mass को इंफिनिटी से किसी पॉइंट पर लाने में जो वर्क करना पड़ता है उसे हम कहते हैं क्या? उसे हम कहते हैं ग्रेविटेशनल पोटेंशियल। और अर्थ की सरफेस पर जो ग्रेविटेशनल पोटेंशियल होता है वो होता है minus G M upon R, और जो इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी होती है वो होती है minus G M upon R square. अब दो तुम्हारे सिलेबस में है पीजीटी के, एक है सॉलिड स्फीयर। सॉलिड स्फीयर का ग्रेविटेशनल पोटेंशियल आउटसाइड कितना होगा, सरफेस पर कितना होगा और इनसाइड कितना होगा। तो भैया ये देखो, आउटसाइड जो है ग्रेविटेशनल फील्ड होती है E बराबर G M upon R square, और पोटेंशियल होता है V बराबर जी एम अपॉन आर, ठीक है, माइनस साइन के साथ होगा। यहां पर E बराबर ये सरफेस पर जब आ जाएंगे तो रेडियस के बराबर हो जाएगा, ये हो जाएगा V बराबर जी एम अपॉन आर। और यहां पर इनसाइड जब हम आएंगे सॉलिड स्फीयर के अंदर तो जो पोटेंशियल हो जाएगा वो हो जाएगा minus G M upon two R cube three R square minus small R square. तो ये जो है वो सॉलिड स्फीयर के अंदर क्या हो जाएगा, ग्रेविटेशनल पोटेंशियल हो जाएगा minus G M upon two R cube three R square minus R square. ठीक है भैया, देख लो इसको।
और इलेक्ट्रिक फील्ड भैया यहां पर हो जाती है E is equal to minus G M R upon R cube. तो ये हमारी इलेक्ट्रिक फील्ड हो जाती है। कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, जैसे फॉर्मूले यहां पर हैं वैसे ही फॉर्मूले हमारे स्फेरिकल इलेक्ट्रोस्टैटिक्स में भी आएंगे। अब अगला देखो भैया स्फेरिकल शेल, स्फेरिकल शेल देखो इसी तरीके से भैया देखो स्फेरिकल शेल, स्फेरिकल शेल में देखो आउटसाइड की बात करेंगे तो V बराबर क्या हो जाएगा minus G M upon R, और E बराबर क्या हो जाएगा माइनस जी, सॉरी E बराबर हो जाएगा G M upon R square. Surface की बात अगर करेंगे तो सरफेस पर V बराबर हो जाएगा minus G M upon R और E बराबर हो जाएगा G M upon R square. और अगर इनसाइड की बात करेंगे भैया तो इनसाइड जो है V तो उतना ही रहेगा जैसे कंडक्टर्स में होता है। इलेक्ट्रोस्टैटिक्स में जब हम बात करेंगे कि पोटेंशियल सेम होता है, जितना बाहर होता है उतना अंदर होता है, और इंटेंसिटी जो होती है शेल के अंदर वो क्या होती है, जीरो होती है। तो ये हमारा क्या हो गया, एक्स, इलेक्ट्रिक फील्ड और potential, sorry gravitational field intensity और ग्रेविटेशनल पोटेंशियल की वैल्यू हो गई सॉलिड स्फीयर की और स्फेरिकल शेल की। अब आगे देखो भैया, बात करते हैं भैया ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी की। ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी क्या होती है? तो भैया पोटेंशियल एनर्जी जो है किसी भी बॉडी में तब स्टोर होती है जब उसकी नेचुरल टेंडेंसी के अगेंस्ट उस पर वर्क किया जाता है। That work gets into gravitational potential energy, गुरुत्वीय स्थितिज ऊर्जा कहते हैं इसको। तो भैया मान लो कोई बॉडी ऐसे छोड़ी जाए तो उसकी टेंडेंसी नीचे आने की है, अगर हम इसको ग्रेविटेशनल फोर्स के अगेंस्ट ऊपर ले जाएंगे तो जो हम वर्क करेंगे वो वर्क ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी में कन्वर्ट हो जाएगा, और gravitational potential energy is given by minus G M M upon R at the surface of earth. और अगर सरफेस से ऊपर जाएंगे तो ये हो जाएगा एच हाइट पर चले गए मान लो, तो ये हो जाएगा minus G M M upon R plus H. M यहां मास ऑफ अर्थ है और स्मॉल एम जो है उस बॉडी का मास है जिसको हम ऊपर ले जा रहे हैं या जिसको हमने अर्थ की सरफेस पर रखा है, एच हाइट पर ले गए हैं। तो जो डेल्टा यू होता है, जो चेंज इन पोटेंशियल एनर्जी आता है, वो आता है M G H upon one plus H upon R. तो ये हो जाता है change in gravitational potential energy. और इस पर बेस्ड बहुत से क्वेश्चन आए हुए हैं प्रीवियस ईयर में जो हमारे पीजीटी वगैरह के एग्जाम हुए हैं या और जो एग्जाम हुए हैं। तो ये बात हो गई भैया हमारे ग्रेविटेशन के एस्पेक्ट की। अब हम बात करेंगे सैटेलाइट्स की। सैटेलाइट्स क्या होती हैं, व्हाट आर सैटेलाइट्स? तो सैटेलाइट जो है क्या होती है उसके बारे में बात करेंगे, व्हाट आर सैटेलाइट्स। तो भैया satellites are those bodies which revolve around the planets. अब प्लैनेट्स के अराउंड कैसे रिवॉल्व करती हैं, प्रिंसिपल क्या है सैटेलाइट को लॉन्च करने का? तो भैया सैटेलाइट को लॉन्च करने का प्रिंसिपल है प्रोजेक्टाइल मोशन।
अगर हम अर्थ की सरफेस पर, अर्थ की सरफेस पर किसी बॉडी को फेंकें तो वो यहां गिर जाएगी, थोड़ा तेज फेंकें, ज्यादा वेलोसिटी दें, यहां गिर जाएगी, और ज्यादा वेलोसिटी दें, यहां गिर जाएगी, और एक स्टेज ऐसी आएगी कि वो गिरना तो चाहेगी लेकिन उसके पास वेलोसिटी होगी जिसकी वजह से वो गिर नहीं पाएगी और गोल गोल घूमने लगेगी प्लैनेट के चारों तरफ, अर्थ के चारों तरफ। तो ऐसी बॉडी को हम सैटेलाइट कहते हैं। जिस वेलोसिटी से घूमती है उसे ऑर्बिटल वेलोसिटी कहते हैं, और जो उसका रास्ता होता है घूमने का उसे ऑर्बिट कहते हैं। अब देखो भैया, ऑर्बिटल वेलोसिटी का एक्सप्रेशन क्या होता है, what is the expression of orbit. तो ऑर्बिटल वेलोसिटी कैसे आती है भैया? जो सेंट्रिपिटल फोर्स है, सर्कुलर पाथ पर घूमेगी ऑर्बिट, तो वो कहां से मिलेगा? वो मिलेगा ग्रेविटेशनल फोर्स से। तो भैया इसको सॉल्व कर लोगे तो ये क्या आ जाएगा, V O is equal to under root G M upon R, R is the radius of the orbit. और अगर अर्थ के रिस्पेक्ट में देखें तो ये हो जाएगा आर प्लस एच। और यहां से देखो भैया, ऑर्बिटल वेलोसिटी सैटेलाइट के मास पर डिपेंड नहीं करती है क्योंकि वहां एयर फ्रिक्शन नहीं होता, रेजिस्टेंस नहीं होता स्पेस में, इसलिए जो ऑर्बिटल वेलोसिटी है वो सैटेलाइट के मास पर डिपेंड नहीं करती। मतलब दो अलग-अलग वेट की सैटेलाइट्स हैं, सेम ऑर्बिट में रिवॉल्व कर रही हैं, तो उनकी ऑर्बिटल वेलोसिटी क्या होगी, सेम होगी। अगर इसे स्मॉल जी के टर्म्स में निकालें, एच को नेग्लेक्ट कर दें, कैपिटल आर के टर्म्स में लिखें एच को नेग्लेक्ट करके, तो ये हो जाता है under root G M upon R, मतलब वो ऑर्बिट्स जो अर्थ की सरफेस के बहुत क्लोज रिवॉल्व कर रही हैं, और जी एम को स्मॉल जी के टर्म्स में लिख दें तो ये G R square upon R, मतलब ये हो जाता है जी आर, और अर्थ की सरफेस के जो क्लोज रिवॉल्व करती हैं उनकी ऑर्बिटल वेलोसिटी होती है लगभग 7.9 किलोमीटर पर सेकंड या 8 किलोमीटर पर सेकंड। अब जो टाइम लगता है सैटेलाइट को एक चक्कर पूरा करने में उसे कहते हैं टाइम पीरियड ऑफ रिवॉल्यूशन। क्या कहते हैं उसको? टाइम पीरियड ऑफ रिवॉल्यूशन कहते हैं। और वो यहां से निकाला जा सकता है T is equal to two pi R upon V O. तो अगर हम वी ओ की वैल्यू रख दें तो ये हो जाता है भैया two pi under root, two pi under root, ये आर है, ये under root G M upon R, R ऊपर जाएगा तो ये हो जाएगा under root R cube upon G M. R की जगह आप लिख देंगे आर प्लस एच का क्यूब, और अगर आर प्लस एच के क्यूब में एच को नेग्लेक्ट कर देंगे विद रेस्पेक्ट टू आर, तो ये क्या हो जाएगा two pi under root R cube upon G M हो जाएगा, capital R cube. G M की जगह जी आर स्क्वायर रख देंगे तो स्मॉल जी के टर्म्स में मतलब ये आ जाएगा एक expression under root R cube upon G M, और अगर स्मॉल जी के टर्म्स में निकालेंगे तो ये आ जाएगा two pi under root R upon G. तो ये हो जाएगा भैया time period of revolution of satellite. और इसको सॉल्व करके यहां आर की जगह हम स्मॉल आर की जगह कैपिटल आर प्लस एच रखेंगे तो हम एच की वैल्यू निकाल लेंगे, और एच जो है वो हाइट है, जितनी हाइट पर सैटेलाइट रिवॉल्व कर रही है उसे कहते हैं पार्किंग ऑर्बिट। क्या कहते हैं उसको? पार्किंग ऑर्बिट। और देखो भैया, तो पार्क, पार्किंग ऑर्बिट जो है भैया देखो T is equal to two pi under root R plus H का cube upon G M, squaring both sides, तो ये टी स्क्वायर बराबर four pi square R plus H का क्यूब अपॉन जी एम। तो ये क्या हो गया भैया, आर प्लस एच का क्यूब एक तरफ ले लो, ये हो गया T square into G M upon four pi square. तो आर प्लस एच का क्यूब जो है वो क्या हो गया, वो हो गया दिस आर प्लस एच क्या हो गया, ये हो गया T square into G M upon four pi square की पावर वन बाई थ्री। तो भैया एच की वैल्यू आ जाएगी T square into G M upon four pi square की power one by three minus R. R is the radius of earth. तो भैया ये हमारा एक्सप्रेशन हो जाता है किसका, ये हमारा एक्सप्रेशन हो जाता है पार्किंग ऑर्बिट का। अब हम बात करें total energy of a satellite. Satellite की टोटल एनर्जी कितनी होती है? तो भैया दो तरीके की एनर्जी होगी, एक होगी काइनेटिक एनर्जी और एक होगी पोटेंशियल एनर्जी। दोनों को ऐड कर देंगे तो क्या आ जाएगा, तो आ जाएगी टोटल एनर्जी। तो टोटल एनर्जी कैसे निकालते हैं देखते हैं भैया। टोटल एनर्जी देखो, तो काइनेटिक एनर्जी क्या हो जाएगी भैया, देखो काइनेटिक एनर्जी हो जाएगी हाफ एम वी स्क्वायर, और एम वी स्क्वायर की वैल्यू सेंट्रिपिटल फोर्स बराबर ग्रेविटेशनल फोर्स रख दोगे तो ये क्या आ जाएगा, एम वी स्क्वायर बराबर आ जाएगा G M M upon R. अगर हम मान लें अर्थ की रेडियस, चलो स्मॉल आर ही ले लेते हैं यहां पर, तो half G M upon R हो जाएगा। ये हमारी हो जाएगी क्या, काइनेटिक एनर्जी। अब पोटेंशियल एनर्जी क्या हो जाएगी, पोटेंशियल एनर्जी है minus G M M upon R. तो टोटल एनर्जी हम ऐड कर दें kinetic energy plus potential energy, तो ये क्या आ जाएगा भैया, ये आ जाएगा minus G M M upon two R. कुछ कुछ कहानी वैसी ही चल रही है, कैसी, बोर एटॉमिक मॉडल जैसी। यही काम हमने इलेक्ट्रॉन के केस में भी किया था बोर्स एटॉमिक मॉडल में। देखो टोटल एनर्जी और काइनेटिक एनर्जी का मैग्नीट्यूड बराबर है और पोटेंशियल एनर्जी जो है वो टोटल एनर्जी की क्या है, डबल है, और टोटल एनर्जी निगेटिव है, जो कि ये शो कर रहा है कि सिस्टम बाउंडेड है, बंधन में है सैटेलाइट, फ्री नहीं है। जैसे बैंक से लोन ले लेते हो तो तुम्हारा जो बैलेंस दिखाता है छह लाख, लेकिन उससे पहले छोटा सा माइनस साइन लगा होता है। तो माइनस साइन का मतलब है भैया बैंक से कर्जे में बंधे हुए हो, छोड़ के नहीं जा सकते, बैंक सब कुछ तुम्हारा बेच देगा जब तक छह लाख रुपए वसूल नहीं कर लेगा। तो कहने का मतलब यह है भैया ई बराबर minus G M M point two R का मतलब कि भैया सैटेलाइट जो है वो अर्थ के बाउंडेशन में है, प्लेनेट के बाउंडेशन में है। जब तक उसको इतनी एनर्जी पॉजिटिव में नहीं मिलेगी, जब तक कोई छह लाख रुपया तुम्हारा चुका नहीं देगा, तब तक बैंक से तुम क्या रहोगे, बाउंडेड रहोगे। तो वो जो एनर्जी होती है जो सैटेलाइट को बाउंडेशन से छुड़ाती है, बंधन से छुड़ाती है, उसे कहते हैं बाइंडिंग एनर्जी। मतलब इतनी ही एनर्जी अगर हम पॉजिटिव में देंगे तो सैटेलाइट जो है वो प्लेनेट के बाउंडेशन से फ्री होगी। इसे कहते हैं बाइंडिंग एनर्जी या हिंदी में कहते हैं बंधन ऊर्जा। अब भैया देखो जियो स्टेशनरी सैटेलाइट्स किसे कहते हैं। बाइंडिंग एनर्जी से पहले बात करते हैं, सॉरी जियो स्टेशनरी सैटेलाइट से पहले बात करते हैं एस्केप वेलोसिटी की। एस्केप वेलोसिटी किसे कहते हैं? प्रक्षेप वेग, सॉरी पलायन वेग।
तो एस्केप वेलोसिटी वो वेलोसिटी है जो किसी बॉडी को अगर दे दी जाए तो वो अर्थ की ग्रेविटेशनल फील्ड में नहीं रुकेगी, वो अर्थ की ग्रेविटेशनल फील्ड को क्रॉस कर जाएगी। उस वेलोसिटी को कहते हैं एस्केप वेलोसिटी। मतलब अगर ये बॉडी अर्थ की सरफेस पर रखी हुई है और हमने इसको यहां से फेंका we velocity से, तो इसके पास काइनेटिक एनर्जी होगी कितनी? हाफ एम वी स्क्वायर। और यहां पर पोटेंशियल एनर्जी होगी कितनी? Minus G M M upon R. और जब यह ग्रेविटेशनल फील्ड के बाहर चला जाएगा तो ना काइनेटिक एनर्जी होगी ना पोटेंशियल एनर्जी होगी। भाई किसी बॉडी को नीचे से ऊपर फेंकते हैं तो कहां से लौट के आती है? जहां पर उसकी वेलोसिटी जीरो हो जाती है। और क्यों लौट के आती है? ग्रेविटी की वजह से लौट के आती है। अब वो पहुंच गई ग्रेविटी के बाहर तो लौट के आएगी नहीं, वहीं पर रह जाएगी। तो उसकी टोटल एनर्जी क्या हो जाएगी? जीरो। तो वीई बराबर हो जाएगा क्या? वीई बराबर हो जाएगा under root two G M upon R, small R भी हो सकता है। तो वी बराबर under root two G M upon R मतलब root two times the orbital velocity. मतलब अगर किसी बॉडी की, किसी सैटेलाइट की ऑर्बिटल वेलोसिटी को 41.4% बढ़ा दिया जाए तो वो एस्केप वेलोसिटी के बराबर हो जाएगी और वो बॉडी अर्थ की ग्रेविटेशनल फील्ड से क्या कर जाएगी? एस्केप कर जाएगी। बहुत पूछा गया है ये क्वेश्चन। और यहां पर अगर वैल्यू रखोगे तो v बराबर आ जाएगा under root two G R और ये हो जाएगा 11.2 किलोमीटर पर सेकेंड। मतलब अर्थ की सरफेस पर इतनी वेलोसिटी रिक्वायर्ड होती है। अगर इतनी वेलोसिटी किसी बॉडी को दे दी, एयर रेजिस्टेंस नहीं है तो माइंडेड, तो वो इतनी वेलोसिटी दे दी तो वो अर्थ की ग्रेविटेशनल फील्ड से चला जाएगा, वो कभी लौट के नहीं आएगा। अपने दुश्मन को ये वेलोसिटी दे देना अगर एयर ना हो तो। ठीक है भैया। एक और क्वेश्चन इस पे आता है कि भैया मून की सरफेस पर एटमॉस्फेयर क्यों नहीं है, अर्थ की सरफेस पर है? क्योंकि मून की सरफेस पर जो थर्मल वेलोसिटी है गैस मॉलिक्यूल्स की, जो ऊष्मीय वेग है उनका, वो पलायन वेग से ज्यादा है, इसी वजह से वो पलायन कर जाते हैं। The thermal velocity is greater than the escape velocity required. लेकिन अर्थ की सरफेस पे thermal velocity is less than, is much less than the escape velocity required, इसीलिए वो अर्थ की सरफेस से भाग नहीं पाते हैं और अर्थ की सरफेस पर एटमॉस्फेयर है, लेकिन मून की सरफेस पर एटमॉस्फेयर नहीं है। तो भैया ये हमारा Mechanics का, अ, सेशन था जिसमें हमने डिस्कस किया रोटेशन और Gravitation। अब हम बची हुई जो चीजें हैं वो एक लेक्चर में कवर करने की कोशिश करेंगे, इलास्टिसिटी और fluid Mechanics, and with that our Mechanics part will be over. और फिर हम नेक्स्ट शुरू करेंगे इलेक्ट्रोमैग्नेटिक थ्योरी और उसके साथ ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस की सीरीज। ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस कोशिश करेंगे कि डेली कम से कम 50 क्वेश्चंस हम डिस्कस करें जिससे कि वो तुम्हारे काम आ सकें और, uh, you can crack the competition. तो स्टे ट्यून्ड भैया, देखते रहो, शेयर करते रहो, सब्सक्राइब करते रहो, that will form my energy level. और, और वीडियोस तुम्हें मिलते रहेंगे। जैसे वीडियोस चाहिए, कोई टॉपिक नहीं समझ में आया हो, किसी टॉपिक का डिटेल्ड वीडियो चाहिए हो, किसी टॉपिक पे डिटेल्ड क्वेश्चंस चाहिए हो, क्वेश्चन पेपर का डिस्कशन तो हम लोग कर ही रहे हैं। 17 अगस्त का टाइम है, बहुत टाइम है, बिल्कुल पैनिक होने की जरूरत नहीं है। एक वीडियो बनाएंगे जिसमें बताएंगे कि कैसे तुम आसानी से पीजीटी क्रैक कर सकते हो, टीजीटी क्रैक कर सकते हो विद इन द लिमिटेड ड्यूरेशन। तो उस पर भी हम लोग बात करेंगे। तो keep sharing and stay tuned to BePhysicsified. Thank you very much.